प्यारे देशवासियों, आज तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के राष्ट्रीय पर्व पर आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई। हमारे देश में लोकतंत्र हजारों वर्षों से किसी न किसी रूप में विद्यमान रहा है। लोकतंत्र हमारी सोच में रही है, हमारी जीवन शैली में रही है। 26 जनवरी 1950 को संविधान के अंगीकरण के साथ हमने अपनी इस प्राचीन जीवन पद्धति को अपनी प्रगति और विकास का आधार बनाया है। पिछले 75 वर्ष की लोकतंत्र की यात्रा में देश ने हर क्षेत्र में निरंतर प्रगति की, विकास किया है। जिस प्रकार एकता और समरसता की भावना से हम आगे बढ़े हैं, उसमें हमारे संविधान का सबसे बड़ा योगदान है, जो सात दशक के बाद भी समय की हर कसौटी पर खरा उतरा है। हमारे संविधान के माध्यम से आज भी 135 करोड़ भारतीयों की आशाओं और आकांक्षाओं को पूर्ण किया जा रहा है। आज हम अपने अधिकारों की नहीं बल्कि राष्ट्र के प्रति अपने कृत्यों के प्रति भी सचेत हैं। साथियों, पिछले सात दशकों ने ये सिद्ध किया है कि भारत विश्व का सबसे बड़ा और प्राचीन ही नहीं बल्कि सबसे जीवंत और सशक्त लोकतंत्र भी है, जिसमें जनता की व्यापक भागीदारी है। आज जब देश अमृत महोत्सव मना रहा है तो ये जनशक्ति हमें देश और मानवता के उज्जवल भविष्य के लिए प्रयासरत रहने की प्रेरणा दे रही है। ये जनशक्ति की ताकत है कि भारत आज कोरोना महामारी से सफलतापूर्वक लड़ रहा है। प्यारे देशवासियों, आज हमारे लिए अपने राष्ट्रीय दायित्वों और संकल्पों के प्रतिबद्ध होने का पर्व है। आज हमारे उन मनुष्यों के प्रति कृतज्ञता प्रकट करने का अवसर है जिन्होंने भारतीय स्वाधीनता और संविधान के निर्माण में तथा देश में लोकतंत्र को सशक्त मजबूत करने में अपना योगदान दिया है। आइए इस पवित्र दिवस पर हम संकल्प लें कि हम अपने कार्यों, अपने सामूहिक प्रयासों एवं अपने योगदान से अपने लोकतंत्र को और अधिक सशक्त बनाएंगे तथा राष्ट्र सेवा, देश सेवा के लिए स्वयं को समर्पित करते हुए इस राष्ट्र और देश को आगे बढ़ाने में अपने कर्तव्यों और दायित्वों को निभाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद।